नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान शिक्षा बोर्ड के कक्षा 6, कक्षा 7, कक्षा 9 व कक्षा 11 के 2020 के परीक्षा तिथि व दोस्तों जो नया टाइम टेबल है उसके संबंध में मैं आपको बताऊंगा दोस्तों कि आपकी परीक्षाएं हैं वो कब से शुरू होने वाली है और दोस्तों आपका क्या रहेगा एग्जाम का शेड्यूल। लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपके पास पहुंचे सही व सटीक न्यूज। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो कक्षा 9वीं व 11वीं के एग्जाम थे दोस्तों वो अभी पहले यदि शेड्यूल के हिसाब से देखें तो दोस्तों 9 अप्रैल से लेकर 26 अप्रैल तक चलने वाले थे। दोस्तों 9 अप्रैल को आपका एग्जाम है वो स्टार्ट होता, पहला पेपर आपका इंग्लिश का होता। लेकिन दोस्तों कोरोना वायरस की स्थिति को देखते हुए ऐसा लग रहा है कि दोस्तों 9 अप्रैल का जो आपके एग्जाम है वो लगभग आप दोस्तों पोस्टपोन्ड ही मानकर चलिए, स्थगित ही मानकर चलिए। 9 अप्रैल को दोस्तों एग्जाम नहीं हो पाएगा। कारण इसका यह रहेगा दोस्तों कि एग्जाम होगा अभी तो पहले बोर्ड कक्षाओं का होगा और बोर्ड कक्षाओं का एग्जाम होगा तो दोस्तों बोर्ड कक्षाओं जो अन्य बोर्ड जो बिना बोर्ड कक्षाएं हैं उनका साथ में एग्जाम नहीं हो सकता। दोस्तों जगह की कमी पड़ जाएगी, शिक्षकों की कमी पड़ जाएगी। इसलिए यदि दोस्तों मैं आपको बताऊं कि आपकी जो नई परीक्षा तिथि और नया टाइम टेबल है वो क्या रहेगा, चलिए दोस्तों देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, आपने हाल में सुना होगा कि राजस्थान में कक्षा 6, 7, 9, 11 के पेपर कोरोना वायरस के कहर को देखते हुए रद्द कर दिए गए हैं। साथ ही राजस्थान में कक्षा 6, 7, 9, 11वीं के विद्यार्थियों को उनकी बिना परीक्षा लिए ही उनको अगली क्लास में पास कर भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, ये खबर तो एकदम ही गलत है। बिना परीक्षा दोस्तों आपको 9वीं और 11वीं में तो भेजना लगभग मानकर चलिए असंभव है। छठी और 7वीं कक्षा में दोस्तों हो सकता है कि ऐसा पॉसिबल हो जाए, वो भी दोस्तों चांसेस कम है, मगर ऐसा हो सकता है। कारण ये कि दोस्तों आपको पता ही होगा कि आरटीई नाम का एक अधिनियम होता है दोस्तों, जिसका अर्थ होता है राइट टू एजुकेशन। इसके अंतर्गत 8वीं कक्षा तक के विद्यार्थियों को पास करना आवश्यक होता है दोस्तों। इस कारण से आपको अपने अर्धवार्षिक के जो प्राप्तांक आपने प्राप्त किए उसके हिसाब से दोस्तों 8वीं कक्षा तक आपको है वो बिना परीक्षा कोरोना वायरस का कार्य ऐसा ही रहा तो दोस्तों पास किया जा सकता है। लेकिन मैं बता दूं 9वीं और 11वीं कक्षा के विद्यार्थी जरूर ध्यान दें दोस्तों कि उनके एग्जाम है वो अवश्य ही होंगे, उन्हें दोस्तों बिना एग्जाम है वो पास नहीं किया जाएगा। अब यदि दोस्तों बात करें आपके एग्जाम तिथि की तो ये देखिए दोस्तों, ये दोनों खबरें अफवाह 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 है। कौन कौन सी खबरें दोस्तों की आपके बिना एग्जाम ही पास कर दिया जाएगा, क्योंकि इसका एक बहुत बड़ा कारण दोस्तों यह है कि इतिहास में ऐसा अब तक एक बार भी नहीं हुआ है कि आपको बिना एग्जाम है वो पास कर दिया गया है। यदि राजस्थान में कोरोना वायरस का कहर 31 मार्च से पहले रुक जाता है तो राजस्थान में कक्षा 6, कक्षा 7, कक्षा 9 व 11वीं की जो वार्षिक परीक्षाएं हैं दोस्तों मैं आपको बता दूं लगभग 23 अप्रैल 2020 वार गुरुवार से शुरू होगी। इसकी बहुत अधिक संभावना है दोस्तों। 23 अप्रैल डेट देने का अर्थ यह है कि यदि मानकर चलिए दोस्तों 5 या 7 अप्रैल तक ही यदि आपके दोस्तों बोर्ड की जो नया टाइम टेबल है शेड्यूल जारी कर दिया जाता है तो लगभग मानकर चलिए दोस्तों आपके 18 अप्रैल तक के एग्जाम है दोस्तों वो बोर्ड के चलेंगे 10वीं और 12वीं के। उसके बाद में दोस्तों जो पहला गुरुवार आता है वो 23 अप्रैल को आता है। और आपको पता है दोस्तों राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड या फिर राजस्थान में अन्य जो भी परीक्षाएं होती है वो लगभग गुरुवार से ही शुरू की जाती है। इसलिए दोस्तों मैं आपको बता दूं आपके एग्जाम है वो 23 अप्रैल बीस बार गुरुवार से शुरू होगी अथवा मई के प्रथम सप्ताह तक चलेगी। और आपका जो पहला पेपर है दोस्तों वो अंग्रेजी का रहेगा, जबकि आप सब जानते हैं कि राजस्थान में कक्षा छह, सात, नौ, ग्यारह की परीक्षाएं कभी मई में नहीं होती है, लेकिन इस बार गई है क्योंकि कोरोना वायरस का कहर पूरे भारत पर उमड़ रहा है, जिससे राजस्थान में पहले कक्षा पाँच, आठ, दस, बारह के कुछ पेपरों को रद्द करना पड़ा था और उनका अब एग्जाम दोस्तों एक अप्रैल से तेईस अप्रैल के बीच बीच में होगा। इसलिए आपको कक्षा छह, सात, नौवीं, ग्यारहवीं की जो वार्षिक परीक्षाएं हैं दोस्तों वो तेईस अप्रैल दो हज़ार बीस से मई के प्रथम सप्ताह तक चलने वाली है और बाद में आपको दोस्तों गर्मियों की छुट्टियां कर दी जाएगी और एक जुलाई से दोस्तों आपका जो नया सत्र है वो प्रारंभ हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को आप कक्षा छह, कक्षा सात, कक्षा नौ, कक्षा ग्यारह के अधिकतम स्टूडेंटों तक Share कर दीजिए, जिससे दोस्तों उन्हें अपनी नई परीक्षा तिथि व टाइम टेबल के बारे में जानकारी मिल सके। और जहां तक बात दोस्तों टाइम टेबल की है तो दोस्तों मैं बता दूं, यदि कोरोना वायरस का कहर है वो थम जाता है तो आपका जो दोस्तों जो टाइम टेबल है वो दस अप्रैल तक जारी कर दिया जाएगा। जब भी दोस्तों आपका टाइम टेबल जारी किया जाएगा तो मैं इस चैनल पर आपको सबसे पहले बताऊंगा, इसलिए आप हमारे अपने चैनल Garima Bothara को Subscribe कर लीजिए, वीडियो को Like कीजिए। और दोस्तों जो अभी जनता कर्फ्यू चल रहा था, कल जनता कर्फ्यू था और आज लॉकडाउन आपको पता ही है पूरे राजस्थान में चल रहा है, तो दोस्तों आप उसको सपोर्ट कीजिए। और दोस्तों यदि आप उसे सपोर्ट करते हैं तो कमेंट में जरूर लिखिएगा कि कोरोना हारेगा भारत जीतेगा। और उसके साथ साथ दोस्तों आप कौन सी क्लास से बिलोंग करते हैं ये भी कमेंट करके मुझे जरूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो अधिक से अधिक Share जरूर करें।